दिया आज के इस पैनल के ऊपर कुछ बातचीत करने के लिए। तो ये मेरे लिए ये मान के चलो बहुत बड़ा प्राउड मोमेंट है मागुरु जी। और आप सभी के सभी पूरे हिंदुस्तान से जुड़े हुए जाबाज योद्धा और फ्यूचर के सभी के सभी यूसीए जो कि आज कहीं ना कहीं अपने लेवल के ऊपर अपनी लाइफ को ज़बरदस्त तरीके से ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, सभी के सभी दमदार योद्धाओं को नमस्कार, गुड मॉर्निंग।
नमस्कार सर।
और आज का सेशन साथियों, अभी मागरू जी ने मेरे को मौका दिया है, कुछ बातचीत हम लोग करीब करेंगे 45 से 50 मिनट। मागरू जी, स्क्रीन शेयर करने की अनुमति है?
हाँ प्लीज़ शेयर करें टाइगर, बहुत बढ़िया शेयर।
जी, thank you so much Magru ji. तो आज साथियों लगातार पिछले लगभग लगभग तेरह साल से safeshop के अंदर मेरे को इतिहास लिखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और मागरू जी के आशीर्वाद से कंटिन्यूसली इस बिज़नेस के अंदर अभी मरकरी लेवल तक मैं पहुँचा हूँ। और अभी कंटिन्यूसली जैसा आज मागरू जी ने आशीर्वाद दिया है कि भविष्य के अंदर यूसीए भी बनेंगे, तो मागरू जी इस बात का वादा है और आपके आशीर्वाद से safeshop के अंदर जितने भी जो लेवल बने हैं और फ्यूचर के अंदर बनेंगे वो सभी के सभी जो है वो लेवल आपके आशीर्वाद से बिल्कुल अचीव करेंगे मागरू जी। तो सबसे पहले आज आप सभी के सभी लीडर्स का आज के इस ऐतिहासिक पैनल के ऊपर मैं दिल की गहराइयों से सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूँ। वेलकम ऑल ऑफ यू, स्वागत आप सभी लीडर्स का।
बहुत बढ़िया।
और साथियों मैं अपने आज के सेशन की शुरुआत करूँ उससे पहले मैं नमन करना चाहता हूँ मेरे सभी ग्रेट मेंटर्स का, क्योंकि अगर ये मेरी लाइफ में नहीं होते तो आज मेरी लाइफ कुछ भी नहीं होती और आज मैं कहीं भी इस बिजनेस के अंदर कामयाब नहीं हो पाता। तो टोटल जो क्रेडिट जाता है वो मेरे ग्रेट मेंटर्स को जाता है, महामहिम श्री Narsi Grewal साहब, जिनका लगातार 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 जिनकी लीडरशिप के अंदर पलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और समय समय के ऊपर इन्होंने हमेशा आगे का रास्ता दिखाया और हमेशा से इन्होंने जो है बड़ा काम करने के लिए प्रेरित किया। तो महामहिम श्री Narsi Grewal साहब का बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद मैं देना चाहूंगा जो है मेरे ग्रेट मेंटर महागुरु जी श्री सुनहरी लाल साहब, श्री देवेंद्र शर्मा साहब, श्री हरिशंकर साहब, श्री टिकेंद्र सिंह चौधरी साहब और श्री योगेश यादव साहब। साथियों मेरी लाइफ के अंदर मेरी लाइफ को आज जो ट्रांसफॉर्म किया है उसमें अगर टोटल और टोटल अगर किन्हीं का रोल है तो वो मेरे ग्रेट मेंटर्स का है, क्योंकि गुरु के बिना बोला जाता है कि कोई भी मंजिल तक पहुंचना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। और जब गुरु का साथ जब हमारे साथ होता है, गुरु का स्नेह हमारे साथ होता है और गुरु का आशीर्वाद जब हमारे साथ होता है तो मुश्किल से मुश्किल जो रास्ता है वो भी कहीं ना कहीं आसान नजर लगने लग जाता है। तो मैं चाहता हूं कि एक बार सभी लीडर से दिल से मेरे सभी के सभी ग्रेट मेंटर, मेरे सभी गुरुओं के लिए एक बार जोरदार तालियां जरूर बजा दे साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद ग्रेट मेंटर्स, इतना सुनहरा जो है लाइफ आपने मेरे को दिया, इतना शानदार जीवन आपने मेरे को दिया है, तो दिल की गहराइयों से मैं आपका थैंक्स पे करता हूं। उसके बाद साथियों मैं धन्यवाद करूंगा हमारी महान safeshop कंपनी, विश्व की नंबर वन हमारी directselling industry को लीड करने वाली safeshop कंपनी, जिसने आज मेरे जैसे पता नहीं कितने करोड़ों लोगों के जीवन को आज कहीं ना कहीं बदल के रख दिया। आज मेरे जैसे करोड़ों स्टूडेंट, क्योंकि मैं स्टूडेंट करियर से इस बिजनेस में आ गया था, मेरे जैसे करोड़ों स्टूडेंट जो आज कहीं ना कहीं अपने करियर को लेकर भटक रहे होते हैं, उनको ये असमंजस की स्थिति में रहते हैं कि क्या करें और क्या ना करें। ऐसे करोड़ों लोगों को और हर कैटेगरी के, हर कैलिबर के लोगों को कहीं ना कहीं एक अपने जीवन के, अपने खानदान का इतिहास लिखने का ये मौका हमारी safeshop कंपनी देती है। तो मैं बहुत बहुत दिल की गहराइयों से मैं धन्यवाद करता हूँ, thanks पे करता हूँ safeshop जैसी महान कंपनी का, इस ऑर्गेनाइजेशन का। और आज इस आज इस कंपनी के जो हमारे पांचों के पांचों डायरेक्टर्स हैं, जिनकी सोच, जिनके विज़न की वजह से आज हम बेफिक्र होके और अपने लाइफ को यहाँ से अपने लाइफ की हम शुरुआत करते हैं। और आज कोई भी एक आदमी किसी भी बैकग्राउंड का आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता हमारा एजुकेशन बैकग्राउंड क्या होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता हम किस रिलीजन से और किस कास्ट से आए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता हमारा क्वालिफिकेशन क्या है। इन पांचों के पांचों हमारे ग्रेट महामहिम डायरेक्टर्स ने आज हम सबके लिए एक ऐसा रास्ता तैयार किया कि आप किसी भी एरिया से आए हों, बस आगे बढ़ने का जज्बा अगर हमारी आत्मा में है तो ये जो safeshop कंपनी स्वागत करती है और यहाँ पे हर इंसान आके अपने जीवन को एक नई दिशा दे सकता है और उड़ान भर सकता है। तो मैं पांचों के पांचों डायरेक्टर्स का दिल की गहराइयों से धन्यवाद करता हूं। साथियों, आज का जो साथियों मेरे को टॉपिक मिला है और वो टॉपिक मिला है लाखों की टीम कैसे बनाएं। आज ग्रेट मेंटर्स के आशीर्वाद से आज लाखों का नेटवर्क है और अभी क्राउन की तरफ मैं कंटिन्यूसली बढ़ रहा हूं। तो ये सारा का सारा जो क्रेडिट जाता है वो मेरे सभी ग्रेट मेंटर्स को इस सिस्टम को जाता है। आज कुछ बातें पिछले तेरह साल के एक्सपीरियंस से कि किस तरह से हम भी लाखों, क्योंकि हर इंसान जो यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग में हमारी safeshop कंपनी में जुड़ता है, हर इंसान का एक सपना होता है कि मेरी भी लाखों की टीम बने और महामहिम की तरह करोड़ों का नेटवर्क हमारा बने, ऐसा हमारा कहीं ना कहीं सपना होता है। लेकिन उस सपने को हम किस तरह से उन ड्रीम्स को हम साकार करें, उन सपनों को कैसे हम पूरा कर सकते हैं और वो लाखों की टीम हम कैसे तैयार कर सकते हैं, साथियों उसके बारे में हम कुछ लोग बातचीत करेंगे। तो लाखों की टीम बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज मैंने समझी है इस बिजनेस से और इस सिस्टम ने जो मेरे को समझाया और मेरे ग्रेट मेंटर्स ने जो मेरे को समझाया, वो ये समझाया कि लाखों की टीम वो इंसान कभी नहीं बना सकता जिसका विज़न क्लियर नहीं होता है, और लाखों की टीम वो इंसान हमेशा बनाता है जिसका विज़न क्लियर होता है। ये विज़न का मतलब क्या है? विज़न का मतलब ये है कि जब हम जुड़ते हैं तो उस समय के ऊपर ना तो हमारे पास किसी तरह का कोई एक्सपीरियंस होता है, ना उस समय पे हमारे पास कोई नेटवर्क होता है, ना हमारी वहां पे कोई टीम तैयार होती है, ना हमको हमारे इस जो इंडस्ट्री जो है इस इंडस्ट्री की हमको नॉलेज होती है। लेकिन वहां से जब हम काम शुरू करते हैं तो एक बीज के अंदर, एक बीज के अंदर जब हम जंगल देखने की अगर हमारी क्षमता है तो इसका मतलब हम विजनरी हैं। आज हो सकता है कि आपका नेटवर्क कुछ भी ना हो, या हो सकता है आज आपकी एक छोटी टीम हो, लेकिन आज उस छोटी टीम के अंदर एक बड़ा कारवां देख लेना, उसको साथियों विज़न बोला जाता है। आने वाले चार साल में, पांच साल में, आने वाले दस साल में करोड़ों का नेटवर्क देखने की जो क्षमता है साथियों, जिस लीडर के अंदर ये विज़न होता है ना, वो लीडर हमेशा जो है वो बड़ी टीम तैयार करता है। तो आज हम जिस भी स्तर के ऊपर बैठे हैं, जिस भी लेवल के ऊपर बैठे हैं, तो वहाँ से एटलीस्ट हमको आने वाले पंद्रह साल का, बीस साल का विज़न हमको देखना पड़ेगा, जो आज नहीं दिख रहा। लेकिन एक लीडर में और एक आम आदमी में फर्क क्या होता है? एक लीडर में एक आम आदमी में साथियों एक ही फर्क होता है कि एक आम आदमी आने वाले दस साल के अंदर उसकी लाइफ में क्या होने वाला है उन चीजों को देख नहीं पाता और केवल वो आज तक ही सीमित रह के रह जाता है। और एक जो लीडर होता है वो आने वाले दस साल में आज उसकी स्थिति परिस्थिति क्या उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आने वाले समय में कितनी बड़ी उसकी टीम तैयार होने वाली है, ये चीज को आज देख लेना। ये विज़न जिस लीडर का होता है वो वो लीडर लाइफ में बहुत बड़ा नेटवर्क और बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा करता है। तो आज हमको ये विज़न जरूर हमको अपना चेक करना पड़ेगा, क्या हमारे पास safeshop में दस साल चलने का विज़न है? क्या हमारे पास safeshop में बीस साल चलने का विज़न है? क्या हमारे safeshop में तीस साल चलने का विज़न है? एक आदमी ने मेरे को बोला कि सर आप कब तक इस जो है इस इंडस्ट्री में काम करेंगे? तो मैंने बोला कि जब तक इस बॉडी के अंदर प्राण है और साँसें हैं तब तक मैं safeshop में काम करने वाला हूँ, क्योंकि हम इस विज़न के साथ लाइफ टाइम के लिए हमने इस बिजनेस को केवल यहाँ पे केवल कमीशन के लिए हम काम नहीं कर रहे साथियों, इस बिजनेस को हम एक मिशन के लिए काम कर रहे हैं और जब तक साँसें हैं तब तक इस बिजनेस को हम करने वाले हैं, इस विज़न के साथ हम लोग काम कर रहे हैं। उसके बाद आती है कि बड़ी टीम तैयार करना है, अगर लाखों की टीम तैयार करना है तो सबसे ज्यादा जो मेरे को आज से तेरह साल पहले मेरे ग्रेट मेंटर ने समझाया कि बेटा इस बिजनेस में अगर आपको बड़ा खेल खेलना है तो इसका मतलब आपको जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, अपने स्तर के ऊपर आपको, अपने लेवल के ऊपर आपको जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत चुनिंदा ही लोग होते हैं जो जिम्मेदारी को समझ पाते हैं और उस जिम्मेदारी को ले पाते हैं। नहीं तो ज्यादातर यहाँ पे, क्योंकि आपके पास दो चॉइस हैं, या तो आप लीडर बन सकते हैं, या तो lead your network, lead your life, या तो आप अपने लाइफ को लीड कर सकते हैं, आप अपने नेटवर्क के लीडर बन सकते हैं, या फिर आप फॉलोवर बन सकते हैं। तो इसका मतलब बड़ा काम करना है तो मतलब मीन्स लीडर बनना पड़ेगा। और लीडर का मतलब क्या होता है? लीडर हमेशा जिम्मेदारी लेता है, और जिम्मेदारी के बारे में हमेशा बोला जाता है कि जिम्मेदारी साथियों कभी भी दी नहीं जाती है, जिम्मेदारी हमेशा ली जाती है, पहल करनी पड़ती है इस, इस चीज की। तो मैंने जिम्मेदारी उठाया इस बिजनेस को लेके, क्योंकि मैं एक बात जानता हूं, अगर दुनिया की कोई भी रेस अगर हमको जीतनी है तो उसके अंदर गुरु केवल मार्गदर्शन दे सकता है, लेकिन उस रेस के अंदर पूरी ताकत के साथ जो दौड़ना पड़ेगा वो हमको खुद को ही दौड़ना पड़ेगा। आज उसेन बोल्ट का मैं एग्जांपल लें, उसेन बोल्ट 200 मीटर को अगर गोल्ड मेडल वो जीतता है तो उसके गुरु ने उसको एक रास्ता दिखाया कि इस तरह से आप जो है जीत सकते हैं, लेकिन वहाँ पे उसेन बोल्ट ये बात बोले फील्ड के अंदर, नहीं गुरु जी आप ही मेरे साथ दौड़ो, तो वो कभी नहीं जीत पाएगा। तो गुरु हमको रास्ता दिखा सकता है, गुरु हमको मार्गदर्शन दे सकता है, लेकिन दौड़ने की जो जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी वो हमको खुद को उठानी पड़ेगी। तो ये जिम्मेदारी साथियों मैंने उठाई और इस जिम्मेदारी के साथ लगातार मैं हमेशा आगे काम करता रहा हूँ। और किरण बेदी जी का, डॉक्टर किरण बेदी जी का जो एक बहुत बढ़िया स्टेटमेंट बड़ा मोटिवेट करता है हमें, वो उनका जो है उनका एक स्लोगन है कि जो लोग लाइफ का चार्ज नहीं लेते समय उन पर लाठी चार्ज करता है। तो समय के ऊपर जब तक हम अपनी ज़िम्मेदारी नहीं उठाते तो आने वाले समय के अंदर समय जो है वो हमारे ऊपर लाठी चार्ज भी करता है। तो वो लाठी चार्ज हमारे ऊपर ना हो, उससे पहले हमको जो है वो चार्ज ले लेना चाहिए। तो आप ज़िम्मेदारी उठाइए। अब यहाँ पे आता है कि दो रास्ते हमारे सामने हमेशा होते हैं। एक रास्ता होता है जिसको हम ओन वे ओन वे बोलते हैं, यानी हमें खुद का रास्ता तैयार करते हैं, और एक रास्ता होता है जिसको हम राइट वे बोलते हैं। अब ये राइट वे और ओन वे क्या है? ओन वे का मतलब ये होता है कि मैं अपने हिसाब से चलूँगा, माई लाइफ माई रूल, इस के अकॉर्डिंग चलते हैं। हमेशा दो रास्ते हमारे सामने होंगे। तो एक रास्ता कि मेरा जीवन है, मैं जैसा इसको डिज़ाइन करूँगा वैसा चलेगा, और दूसरा रास्ता होता है जिसको साथियों राइट वे बोलते हैं। और ये राइट वे क्या है? ये राइट वे सिस्टम का रास्ता, यानी कि सिस्टम के साथ अगर आप एक छोटा नेटवर्क तैयार करने आए हैं तो मैं बोलता हूं आप अपने रास्ते पे चल के भी एक छोटा नेटवर्क तैयार कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक बड़ा एम्पायर खड़ा करना है, हमारे महामहिम श्री Narsi Grewal साहब की तरह अगर आपको बड़ा नेटवर्क तैयार करना है और हमारे सभी ग्रेट मेंटर्स की तरह अगर आपको एक बड़ी टीम तैयार करनी है, तो साथियों वो खुद के रास्ते से नहीं बात बनेगी। उसके लिए हमको सिस्टम का रास्ता पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि सिस्टम ही है जहां पे हम लाखों लोगों को जोड़ के और वहां पे करोड़ों की टीम तैयार कर सकते हैं। क्योंकि बिना सिस्टम के आप ज्वाइनिंग तो करवा लेंगे, जो जितने लोगों को हम ज्वाइन करवाते हैं वो लीडर नहीं है, वो केवल एक सेल है। वो जब तक सिस्टम के साथ नहीं जुड़ेंगे, जब तक वो सिस्टम के साथ उनका कनेक्ट नहीं करेंगे, तब तक वो सेल ही है, तब तक वो लीडर बन ही नहीं सकते हैं, तब तक वो कोर नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि ज्यादा लोगों को हम लीडर तैयार करें अपनी टीम में, तो उसके लिए एक सिस्टम का रास्ता है। अब ये सिस्टम का रास्ता बोलता क्या है, क्या है ये सिस्टम? सिस्टम के बारे में हमारे ग्रेट मेंटर हमेशा एक बहुत बढ़िया कहानी सुनाते हैं, और इस सिस्टम, इस कहानी ने हमेशा से मोटिवेट किया कि आपने देखा होगा सिटियों में, गांव के अंदर नंदी के ऊपर मंदिर रख के और लोग जो है वो कहीं ना कहीं अपना रोजी रोटी चलाते हैं। तो एक बार क्या हुआ, एक नंदी का जो मालिक था, नंदी बीमार हो गई और नंदी के ऊपर मंदिर रखे और वो फेरी लगाते थे। तो एक बार नंदी बीमार हो गई तो उसने मालिक ने सोचा कि क्या किया जाए, तो उसके पास एक गधा भी था, तो उसने सोचा कि जब तक नंदी ठीक होगी तब तक इस गधे से काम चला लेता हूं। और गधे के ऊपर मंदिर रखा और मंदिर रखने के बाद और उसके बाद वो जाने लगा अलग अलग दुकानों पे। तो गधे को कोई बनाना खिला रहा है, कोई उसको गुड़ खिला रहा है, कोई उसको ब्रेड खिला रहा है, कोई उसको मिठाई स्वीट्स खिला रहा है, कोई उसको फ्रूट्स खिला रहा है। तो ऐसे करके दो तीन दिन तक चला। तो गधे को एक दिन डाउट आ गया, गधे को ये लगा, बोला साला अपनी तो मार्केट में वैल्यू बढ़ गई, पहले तो कोई भी नहीं पूछता था, सब दुधकारते थे, लात मारते थे, लेकिन आज तो लगता है मार्केट के अंदर लोग हमारी ओरिजिनल क्वालिटी को पहचानने लग गए और अभी तो बढ़िया बढ़िया चीजें हमको मिल रही है। तो ये उसको एक दिन अहंकार आया। फिर उसने सोचा कि जब अपनी वैल्यू ही बन गई है तो ये फालतू के अंदर जो बोझ जो कमर के ऊपर रख रखा है, पीठ के ऊपर रख रखा है, इस इस बोझ को ढोने से क्या मतलब बनता है। तो उसने एक दिन अपने वाले रोल में आया और मंदिर को साइड में गिराया और उसके बाद फिर मार्केट में गया। तो जहां भी गया तो पहली दुकान पे गया तो उसको सीधा लट पड़ा। तो उसको लगा यार लगता है ये पहचान नहीं रहा मेरे को। तो अगली दुकान पे गया, सोचा उसने हो सकता है एक नहीं पहचाने, अगली दुकान वाला तो पहचान ही जाएगा कि मैं वही हूं जो जो है पर डे यहाँ आता था। तो उसके बाद अगली दुकान पे गया तो वहां पे उसको दोबारा लट पड़ा।
तीसरी दुकान पे गया, जहां जहां गया तब उसको लट पड़ा। तो उसको एक बात समझ में आ गई थी कि जो तेरी जो पूजा हो रही थी ना, वो तेरी क्वालिटी की वजह से नहीं हो रही थी, पूजा तेरी इसलिए हो रही थी कि तेरे ऊपर मंदिर रखा था और उस मंदिर की पूजा थी एक्चुअल में। लेकिन एक गलतफहमी नाम की भी धरती पे कोई चीज बनी है तो उस गधे को गलतफहमी आई। इसी तरह से इस बात का मैंने हमेशा से ध्यान रखा है कि मेरा आज जो कहीं भी आज ग्रेट मेंटर्स ने इस पैनल पे बोलने का मौका दिया, इसका मतलब आज एक सिस्टम की वजह से आज जो कहीं भी मेरे ग्रेट मेंटर्स मेरे ऊपर प्राउड करते हैं, इसका मतलब सिर्फ सिस्टम की वजह से, क्योंकि ये तो सिस्टम का आशीर्वाद है साथियों कि हमको हमारी टीम जो है कहीं ना कहीं एक ग्रेट अपलाइन के रूप में आपको बोलती है, गुरुजी गुरुजी हमको बोलती है, लेकिन ये बहुत बड़ा भ्रम है। इस भ्रम के चक्कर में कभी भी आने का नहीं है कि गुरुजी बोलने लग गए, बोला लगता है अपनी तो मार्केट में वैल्यू बन गई, नहीं तो फिर हालत वो गधे वाली होगी जो उस गधे के साथ हुई थी। तो इस बात का मैंने हमेशा से ध्यान रखा है कि आज जो पूजा है वो सिस्टम की वजह से है, ना कि अपनी वजह से। तो साथियों, और गलतफहमी हो कि अपनी वजह से पूजा हो रही है तो एक बार घर के ऊपर जो है घर पे जाके और हमको ओरिजिनलिटी का पता चल जाता है कि हमारी वास्तव में पूजा जो टीम करती है वो हमारी क्वालिटी की वजह से नहीं, हमारे सिस्टम की वजह से कहीं ना कहीं टीम पूजा करती है। नहीं तो टीम ही गुरुजी बोल सकते, घर पे जाके वाइफ थोड़ी बोलेगी आइए गुरुजी वेलकम है, आपका स्वागत है, ऐसा नहीं होता है। तो ये तो सिस्टम की वजह से जो हमको अपलाइन ग्रेट मेंटर पता नहीं हमारे जो है टीम के लीडर्स हमारे बारे में क्या क्या बोलते हैं, तो ये सब सिस्टम का आशीर्वाद है। और सिस्टम के बारे में साथियों बोला जाता है कि सिस्टम क्या है, सिस्टम वो है जो आपको, आपके समय को, आपके एनर्जी को और आपके पैसे को बचा देता है, वो सिस्टम है। और बोला जाता है कि जो सिस्टम के पास नहीं जाता उसे कुछ भी नहीं आता, जिसने सिस्टम की नहीं मानी उसको हमेशा हुई है हानि। तो कुछ लोगों को मैं देखता हूं सिस्टम में ना जाने से बचते हैं। आप सिस्टम के साथ जुड़ के रहिए मेरे दोस्त, क्योंकि सिस्टम के साथ जुड़ के रहेंगे तो इसका मतलब आपके लाइफ में उजाला रहेगा। जिस तरह से एक घर के एक मीटर के तार जब ट्रांसफार्मर से जुड़े होते हैं तभी उस घर के अंदर उजाला रहता है, अगर ट्रांसफार्मर से तार कट गए तो उस घर के अंदर बिल्कुल अंधेरा छा जाएगा। उसी तरह से हमारी लाइफ में अगर उजाला है तो सिस्टम के साथ और हमारे अपलाइनों के साथ हम जुड़ के हैं, इसी वजह से आज हमारे लाइफ के अंदर उजाला है। अगर जिस दिन इनसे हमने कनेक्शन काट लिया, इसका मतलब हमारी लाइफ में कुछ भी नहीं बचेगा। तो सिस्टम के साथ जरूर रहिएगा। सिस्टम को बनाओगे राजा तो सिस्टम हमें बना देगा महाराजा। अगर हमको महाराजा बनना है तो सिस्टम को राजा बनाना पड़ेगा। और बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, जिसने सिस्टम को समझा नौकर उसने हमेशा खाई है ठोकर। तो सिस्टम को कभी नौकर नहीं समझना, सिस्टम हमारा मालिक है, हमारा राजा है, और सिस्टम को राजा अगर हमने बना दिया तो सिस्टम हमको महाराजा बना देगा। अब साथियों डुप्लीकेशन का ये बिजनेस होता है। बड़ा नेटवर्क बनाने के लिए प्रॉपर डुप्लीकेशन का होना बहुत जरूरी है। हमारे ग्रेट मेंटर्स हमेशा बोलते हैं कि आप वो कोई भी काम ना करें जो डुप्लीकेबल ना हो, क्योंकि बिजनेस में मंकी सी मंकी डू, मतलब जैसे हम लोगों को टीम करते देखेगी सेम वो चीज नेटवर्क में डुप्लीकेट होता है। आज मान लो हम सिस्टम को फॉलो नहीं करेंगे तो नेटवर्क में डुप्लीकेट क्या होगा, सिस्टम को नहीं फॉलो करने वाले लीडर्स तैयार हो जाएंगे। अगर आज हम खुद सिस्टम को फॉलो करेंगे तो टीम के अंदर सिस्टम को फॉलो करने वाले लीडर्स तैयार हो जाएंगे।
जैसे कि आज मान लो हमने किसी भी चीज को, और हम अगर नेटवर्क में चाहते हैं, ग्रेट मेंटर हमेशा बोलते हैं मागुरु जी Narsi Grewal साहब कि नेटवर्क में एक्टिव लोगों की संख्या ज्यादा बनाइए, और एक्टिव लोगों की संख्या बनाने का एक ही तरीका है कि जब हम प्रॉपर डुप्लीकेशन करते हैं, उसी वजह से नेटवर्क में एक्टिव लोगों की संख्या बढ़ती है। तो साथियों सिस्टम को फॉलो करेंगे तो टीम ऑटोमेटिक जो है वो प्रॉपर डुप्लीकेशन जाएगा और नेटवर्क ऑटोमेटिक जो है आपको सिस्टम को फॉलो करना शुरू कर देगा। अब ये सिस्टम क्या बोलता है? सिस्टम बोलता है कि हम अपनी पूरी टीम को एनुअल ट्रेनिंग के साथ जोड़ के रखें। बहुत सारे लोग इनको सीरियस नहीं लेते, कुछ लोगों के लगता है हर बार वही तो बातें बताई जाती हैं। तो मेरे दोस्त, हर बार नया काम करने से सक्सेस नहीं मिलती, हर बार वही बातें कर करके कर करके लोगों ने यहाँ पे लाखों की टीम तैयार की है। हमेशा से एनो ट्रेनिंग को मैंने प्राथमिकता दिया। कई बार मैं देखता हूं एक जगह है, मेरा यह मानना है, सिस्टम ने मेरे को सिखाया कि एक साइड में आपकी दो सेल आनी है और एक साइड में आपकी एनो ट्रेनिंग है, आप वो दो सेल बाद में ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, एनो ट्रेनिंग को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखिएगा। लेकिन ज्यादातर लोगों को क्या लगता है कि चलो एनो ट्रेनिंग तो बाद में भी ले लेंगे, वो दो सेल हम निकाल लेते हैं। हो सकता है वो दो सेल निकाल के भी ले आए, लेकिन आपने एक इनडायरेक्टली नेटवर्क में डुप्लीकेशन कर दिया कि जब भी सेल और एनओ दोनों में से अगर किसी चीज का सिलेक्शन करना हो तो एनओ को साइड में कर दीजिए, सेल की तरफ भगिए। ये मैसेज हमने नेटवर्क को दे दिया। और सोच के देखिए, ये डुप्लीकेशन अगर नेटवर्क में हो गया तो पता चला आपके एनुअल ट्रेनिंग के अंदर कोई नहीं आ रहा, क्योंकि किसी का प्लान था, किसी का फॉलोअप था, किसी की सेल आनी थी, किसी ने फॉर्म भरना था और किसी ने किसी का टारगेट करवाना था, और एनुअल ट्रेनिंग में कोई आ ही नहीं रहा। और एनुअल ट्रेनिंग में जब तक नहीं आएंगे, क्योंकि यहां से हमको एनर्जी मिलती है। छह दिन जब हम काम करते हैं तो छह दिन एक लीडर का एनर्जी लेवल जब डाउन आता है तो एनर्जी लेवल जो हमारा बूस्टअप जो होता है वो एनुअल ट्रेनिंग के अंदर जाने से होता है। तो एनुअल ट्रेनिंग को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखिए और अपनी टीम को इस एनुअल ट्रेनिंग के साथ ज्यादा से ज्यादा लोगों को ज्वाइनिंग करवाइए। जिसको भी हमने प्लान दिखाया आप उसको एनुअल ट्रेनिंग के साथ जोड़िए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हम क्लियर नहीं कर पाते, हमसे कोई सामने वाला पूछ नहीं पाता। लेकिन जैसे एनुअल ट्रेनिंग के अंदर आता है और इतने सारे पब्लिक को, अलग-अलग लोगों को, अलग-अलग प्रोफाइल के लोगों को जब वो वहां पे देखता है, अलग-अलग प्रोफेशन से जब वहां पे लोगों को देखता है, तो उसको ये बात क्लियर हो जाती है कि वास्तव में इस बिजनेस में दम है। वेन्यू के प्लान के साथ आप जोड़िए, इंडिविजुअल प्लान तो आप बाकी दिनों दीजिए ही दीजिए, लेकिन संडे के प्लान जो हमारा जो भी आपका वेन्यू प्लान होता है उसके अंदर आप अपनी पूरी टीम को ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन्वाइट करके और वेन्यू के साथ आप जोड़िए। वेन्यू के साथ जब आप जोड़ते हैं तो इसका मतलब उस लीडर के भटकने के चांस बहुत कम हो जाएंगे जितने लीडर्स एनुअल ट्रेनिंग और वेन्यू के साथ जुड़ के रहते हैं। सुबह का मॉर्निंग जो जूम पैनल महामहिम श्री Narsi Grewal साहब का चलता है, इस पैनल से बहुत ज्यादा फायदा मिल रहा है साथियों। ठीक है, हमने, हम अपने डेली का जो यूट्यूब लाइव होता है तो वो यूट्यूब लाइव हम अपने हजार लोगों के अंदर पर डे के ऊपर मागुर जी हम चलाते हैं, तो उससे नेटवर्क में बहुत एनर्जी आ रही है और लोग सेल्फ डिपेंड हो रहे हैं, लोग सीख रहे हैं चीजों को। ठीक है, बहुत सारे लीडर्स के अपलाइन छोड़ के चले जाते हैं, लेकिन इस पैनल के साथ जितने लोग जुड़े हैं ना, उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि मेरा अपलाइन छोड़ के चला गया या मेरा अपलाइन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो सेल्फ डिपेंड हो रहे हैं, वो सेल्फ जिम्मेदारी उठा रहे हैं। तो इस पैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप प्रमोट कीजिएगा, कोर को प्रमोट कीजिएगा। जितने लीडर्स हमारी टीम में कोर लीडर्स निकलेंगे उतनी ज्यादा बड़ी टीम हमारी बनने वाली है। ग्रुप मीटिंग को प्रमोट कीजिएगा, ग्रुप मीटिंग्स में अपनी टीम को ज्यादा से ज्यादा डालिएगा, एलडीपी लीडरशिप डेवलपमेंट जो प्रोग्राम होते हैं उसके अंदर लोगों को डालिएगा, डायमंड सेलिब्रेशन में ज्यादा से ज्यादा लोगों को डाल के और हम ज्यादा बड़ी टीम तैयार कर सकते हैं और दिशा में ज्यादा लोगों को डालने से हम टीम तैयार कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज और देखी जाती है, हम दया कर जाते हैं लोगों के ऊपर। हमको ये लगता है सर अभी जो है कोर में डालेंगे वहां पैसा लग जाएगा, है अभी दिशा में डालेंगे वहां पैसा लग जाएगा, एलडीपी में डालेंगे वहां पैसा लग जाएगा, डायमंड सेलिब्रेशन में डालेंगे वहां पैसा लग जाएगा। तो आप अगर किसी के ऊपर दया कर रहे हैं, जिसने पैसा लगाना है वो यहां तो बचा दोगे आप उसका, वो मार्केट में खर्च कर देगा, फिर क्या कर लेंगे हम। तो हम दया नहीं करें, दया नहीं करें, क्योंकि एक स्टूडेंट जब एक बीटेक या एमटेक करता है या एमबीबीएस करता है तो वहां पे लाखों करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं, उसके बाद कोई गारंटी नहीं है। और सीखने के लिए हमेशा जो है वो पेमेंट करना पड़ता है, पैसा कहीं ना कहीं पे करना पड़ता है हम लोगों को। चाहे दुनिया में कोई भी चीज ऐसे लगा लो, बिना सीखे धरती का कोई भी काम चलता नहीं है। और सीखने के लिए हमको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है वो लगाना पड़ता है, तब जाके हमारे पास अर्निंग आती है। तो साथियों सीखने के ऊपर, नेटवर्क पे और अपने ऊपर कभी भी दया ना करें, चाहे वो आप कहीं से भी मैनेज कीजिए। जब भी आपके अपलाइन ने कॉल कर दिया या मैसेज डाल दिया कि वहां पे कोई मीटिंग है और आपको आना है, तो फिर वहां पे बट किंतु परंतु मत लगाइए कि सर देख लो, क्या सर मेरा आना जरूरी है। जब मैसेज हमारे पास आ गया तो फिर ये पूछने की जरूरत कहां से आ जाती है वहां पे कि क्या मेरा आना जरूरी है। तो वहां पे अगर आप ये सोच रहे हैं कि नहीं मैं इस मीटिंग को स्किप कर देता हूं, तो आप मीटिंग को स्किप मत कीजिए और नेटवर्क में ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप मीटिंग के साथ जोड़ के रखिए, क्योंकि ये डुप्लीकेशन प्रॉपर अगर बहुत बढ़िया हो गया तो आपको खुद को नहीं पता चलेगा हिंदुस्तान में किस किस शहर से आपकी सेल आना शुरू हो जाएंगी। ये सिस्टम की महिमा है। तो सिस्टम को हमेशा से प्रमोट किया। उसके बाद साथियों बड़ा टीम बनाने का फॉर्मूला जो मेरे को समझ में आया, टीम, टीम बड़ी टीम कैसे करें, टी ई ए एम। तो टीम का मतलब ये है कि टी का मतलब होता है कि सबसे पहले हम विश्वास हासिल करें नेटवर्क का। जब तक हम TRUST हासिल नहीं करेंगे, विश्वास नहीं बनाएंगे, तब तक बड़ी टीम नहीं बन सकती। फिर इसके बाद ई का मतलब होता है एथिक्स। जब तक हम एथिक्स पे नहीं चलेंगे तब तक हमारी बड़ी टीम तैयार नहीं हो सकती। उसके बाद आता है ए, एटीट्यूड। अगर हमारा सॉलिड एटीट्यूड नहीं है, पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं है, तो हम बड़ी टीम तैयार नहीं कर पाएंगे, छोटी छोटी टीम बनेगी वो टूटती चली जाएगी। और इसके बाद आता है एम, एम मतलब अगर हमारे अंदर मोटिवेशन नहीं है तो इसका मतलब हम बड़ी टीम तैयार नहीं कर सकते। तो टीम का मतलब जो मैंने समझा इस बिजनेस में आने के बाद कि सबसे पहले TRUST हासिल करें, एथिक्स के ऊपर चलें, पॉजिटिव एटीट्यूड, सकारात्मक सोच के साथ हम आगे बढ़ें और एकदम मोटिवेशन के साथ, जोश जज्बे के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे तो लाखों की टीम तैयार होगी। अब एक एक चीज को हम समझते हैं। सबसे पहले बात आती है TRUST, विश्वास। टीम का विश्वास कैसे जीते। तो साथियों कुछ जो है इस सिस्टम से जो चीजें मैंने समझी है उन चीजों को मैं आपको बताना चाहता हूं कि नेटवर्क में अगर हमको अपना विश्वास बनाना है तो बड़ी टीम बनाने के लिए सबसे पहले तो आपके ऊपर जब तक टीम विश्वास नहीं करेगी तब तक इसका मतलब हमारी टीम हमको फॉलो नहीं करती, और अगर टीम हमको फॉलो नहीं करेगी तो इसका मतलब सिस्टम को फॉलो नहीं करेगी। तो क्योंकि वो सबसे पहले लीडर के अंदर सिस्टम देखती है और लीडर के ऊपर विश्वास है। लीडर अगर उसको सच्चा लगा तो इसका मतलब लाखों लोग आपके फॉलोअर्स होंगे और आपकी टीम लाखों में जाएगी, करोड़ों में जाएगी। तो सबसे पहले लोगों की सच्ची परवाह करें, दिखावे वाली परवाह नहीं। जब लोग आपके साथ आते हैं, बहुत सारे चैलेंज, छोटे छोटे चैलेंज आते हैं, तो उस टाइमिंग के ऊपर आप उनको समाधान दीजिए, उनकी सच्चे सच्ची परवाह कीजिए। ऐसा नहीं कि नहीं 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 तुम अपना देखो मैं अपना देख रहा हूं, ऐसा नहीं है। लोगों को आपसे उम्मीद, एक्सपेक्टेशन हमसे बहुत सारे नेटवर्क के जो लोग हैं वो हमसे उम्मीदें करते हैं, तो हम उनकी सच्ची परवाह करें। दूसरा पॉइंट हमारा आता है कि लोगों को उनकी मेहनत के लिए उनका मेहनत का क्रेडिट दें। जब भी कोई भी इंसान प्लान देने के लिए जाता है आप उसको शाबाशी दीजिए, जब कोई सेल निकालता आप उसको शाबाशी दीजिए, आप उसको क्रेडिट दीजिए। ऐसा नहीं है कि जो है मेहनत टीम कर रही है और क्रेडिट लेने के लिए हम आगे खुद आ गए, तो उससे भी टीम का विश्वास टूटता है। आप चाहे कुछ भी, इसके ऊपर मेरा जो मानना है, सिस्टम ने जो समझा है वो ये है कि टीम गलती करे तो उसके लिए खुद आगे खड़े हो जाइए चट्टान बन के, और उसका क्रेडिट खुद लीजिए। और आपने बढ़िया काम किया तो उसके लिए क्रेडिट के लिए आप बीच में सट जाइए और टीम को क्रेडिट दीजिएगा। फिर देखिएगा कि लोगों के अंदर एक अनर, एक अलग एनर्जी लेवल होगा और आपके ऊपर एक जबरदस्त विश्वास टीम का बनता है। उसके बाद आता है काम के लिए बहाने ना दें। जब नेटवर्क हमको बुलाता है, फील्ड के अंदर बुलाता है, प्लान देने के लिए बुलाता है, तो बहुत सारे लीडर्स को मैंने देखा जैसे ही सिल्वर बने, गोल्ड बने, पर्ल टोपाज बनते हैं, और जब नेटवर्क बुलाता है कि सर प्लान के लिए चलते हैं, मैंने बहुत सारे टोपाज पर लेवल के लीडर्स को ये बहाने देते देखा है कि बोला मेरा काम अब फॉलोअप करना थोड़ी है, मेरा काम तो जो है अब आप मेरे से ग्रुप मीटिंग करवाओ, अब आप मेरे से कोर करवाओ, है मेरा जो काम है वो प्लान दिखाना, फॉलोअप करना नहीं है। मेरे दोस्त, जब जब ये लेवल का टैग हमारे ऊपर लगता है ना, तो इस सिस्टम में धड़ाम से हम नीचे गिरते हैं। तो किसी भी लेवल के ऊपर कोई भी, आज मरकरी लेवल के बावजूद भी मैंने खुद ने, मगर मैं पिछले समथिंग एक साल की बात करूं तो एक साल के अंदर करीब करीब मैंने 50 से 60 सेल साथियों सेल्फ एफर्ट से अपने पर्सनल लिस्ट के ऊपर मैंने सेल निकाली है। तो इसका मतलब किसी भी लेवल के लिए अभी जैसे जैसे आपका लेवल ऊपर बढ़ता है, काम करने में मजा आना चाहिए वहां तो, क्योंकि अचीवमेंट आपके पास आ जाते हैं, नॉलेज आपके पास आ जाती है, कॉन्फिडेंस आपके पास आ जाता है। लेकिन देखिए कमाल की बात है, जब हमारे पास कुछ नहीं होता था उस समय के ऊपर हम जो है फील्ड के अंदर दमदारी दिखाते थे, और जब हमारे पास बहुत कुछ आ जाता है उसके बाद जहां पे काम करने में मजा आता है वहां पे हम बहाना देना शुरू कर देते हैं। और नेटवर्क के सामने जब आप लॉजिक देते हैं ना, तो टीम सब समझदार है, सब जानती है, और नेटवर्क आपके ऊपर से धीरे धीरे विश्वास हटना शुरू हो जाता है। तो किसी भी लेवल सिस्टम की कोई भी एक्टिविटी, चाहे वो इनविटेशन की बात आए, चाहे वो प्लान की बात आए, चाहे वो फॉलोअप की बात आए, साथियों किसी भी स्तर के ऊपर हम लोगों को जो है नेटवर्क को बहाना नहीं देना, किसी भी सूरत में बहाना नहीं देना। उसके बाद आता है आपका लोगों को झूठ ना बोले, पब्लिक सब पकड़ जाती है। कई बार ऐसा होता है कि हम कहीं ना कहीं घुमा रहे होते हैं लोगों को, ठीक है, टीम ने बोला बोला सर वहाँ चलना है, और हमने वहाँ पे बहाना दे दिया, नहीं नहीं यार मैं तो आज चल ही नहीं सकता वहाँ पे, मैं तो जो आज दूसरे लीडर के साथ हूँ। जब आप दूसरे लीडर के साथ हैं तो इसका मतलब फिर वहाँ पे टीम इतनी सियाणी होती है कि वो दूसरे लीडर से कॉल करके भी क्रॉस चेक भी कर लेती है टीम कई बार। और वहाँ पे जब बोलता है टाइगर सर जो है भाई मेरे साथ तो नहीं है, तो वहाँ पे जब हमारा झूठ पकड़ा जाता है ना, तो इसका मतलब नेटवर्क का विश्वास टूटता है। और एक विश्वास ऐसी चीज है मेरे दोस्त, बनाने में समय लग जाता है, लेकिन जब टूटता है ना तो दोबारा वो विश्वास बनता नहीं है। तो लोगों के सामने झूठ कभी ना बोलें। आप अगर जाने में कोई जेन्युइन प्रॉब्लम है, आप डायरेक्टली बोलिए कि टाइगर आज मैं नहीं चल पाऊँगा, आज ये प्रॉब्लम है। और प्रॉब्लम को हम जितना थोड़ा अवॉइड करेंगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। तो कभी भी जो है हम लोगों को ये बहाना ना दे, झूठ ना बोले नेटवर्क को। उसके बाद आता है कि दूसरे लीडर्स की टीम के सामने बुराई ना करें। एक बहुत बड़ी ब्लेंडर हम करते हैं, बहुत बड़ी मिस्टेक मैंने बहुत सारे लीडर्स को करते देखा है कि दूसरे लीडर ने कोई गलती कर दी, उसका डिस्कशन उसके कोलाइन के सामने करना शुरू कर देते हैं या उसके डाउनलाइन के सामने शुरू कर देते हैं। जब हम किसी की बुराई कर रहे होते हैं ना, तो उस समय के ऊपर जिसके सामने हम बुराई करते हैं उस लीडर को यह बात क्लियर हो जाती है कि जब ये आदमी उस इंसान की बुराई जब मेरे सामने कर सकता है तो इस बात की गारंटी है कि मेरी बुराई ये दूसरे के सामने भी जाके करता होगा। तो इसका मतलब वहाँ से आपका विश्वास टूटता है। और जब आप किसी की बुराई करते हैं और वो बात जब उस लीडर के कानों तक पहुंचाती है, पहुँचती है, क्योंकि कोई भी शब्द जो हमने ब्रह्मांड के अंदर छोड़े हैं ना, वो सभी के सभी जो वर्ड है, सभी के सभी जो शब्द हैं, वो कहीं ना कहीं उस इंसान तक पहुँचेंगे। और जिस दिन वो उस तक पहुँचेंगे, उस दिन आपके ऊपर आपको वो सब कुछ मानता था, उस दिन उसके पूरा का पूरा विश्वास चकनाचूर हो जाता है और वो लाइफ में आपके ऊपर दोबारा विश्वास नहीं करता है साथियों। उसके बाद आता है दोहरी प्रवृत्ति ना रखें, अपने आप को ट्रांसपेरेंट रखें। दोहरी प्रवृत्ति मतलब सामने हम अपने आप को कुछ दिखा रहे हैं, अंदर से हम कुछ हैं, तो हम जो ओरिजिनल अंदर से है ना वही हमको सामने रखना है, हमको ट्रांसपेरेंट बने रहना है। जो आप है जेन्युइन जो है, आप बिल्कुल एकदम वैसे बन के रहिए। ऐसा नहीं कि नहीं, नहीं टीम के सामने कुछ बड़ी बड़ी सेखी बटोर रहे हैं, टीम के सामने बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, और जब ओरिजिनलिटी प्रैक्टिकल की बात आती है तो वहाँ पे हम कहीं ना कहीं जो है वहाँ से हम हमारा ओरिजिनल रूप अलग निकल के आता है। तो हमको बाहर का इंसान और अंदर का इंसान अलग अलग नहीं बनना, हमको बाहर का इंसान और अंदर का इंसान सेम रहना है। तो ट्रांसपेरेंट रहेंगे तो इसका मतलब टीम का विश्वास बनेगा। उसके बाद बात आती है टीम का कभी ना शोषण ना करें। बहुत सारे लीडर्स को मैंने नेटवर्क का शोषण करते देखा है, जैसे किसी का पेमेंट खा गए, डीडी का पैसा आया उसको भेजा नहीं है, है? किसी ने टूल्स के लिए पैसा दिया उस पैसे को खा गए, बताओ, है? किसी को जो है प्रगति पथ प्रगति सूत्र किसी को देना था और उसको जो रेट में हमारे आती है उसके अंदर और तीस रुपए एक्स्ट्रा जोड़ के और प्रगति सूत्र उसको दे रहे हैं। है? माइंड पावर कोर्स हमारा जो आता है उसको और ज्यादा पैसा लगा के और और ज्यादा पैसा ऐड करके हम टीम को दे रहे हैं। नेटवर्क की किसी की मोटरसाइकिल हमारे पास है, अपने पर्सनल काम के लिए उसके व्हीकल को यूज कर रहे हैं, अपने पर्सनल काम के लिए नेटवर्क से अपना पर्सनल काम करवाने लग रहे हैं।
दीपावली आई तो नेटवर्क को बुला के घर की पुताई करवाने लग रहे हैं। नेटवर्क का मेरे दोस्त जब जब आप शोषण करेंगे तो नेटवर्क का विश्वास कभी भी जीवन में बन नहीं पाएगा। तो नेटवर्क का शोषण नहीं करना हमने कभी भी। उसके बाद आता है टीम को गुमराह ना करें, गुमराह ना करें। जैसे टीम ने हमसे सॉल्यूशन लिया कई बार, तो हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि हर चीज का आप सॉल्यूशन कर पाए। आपके पास अगर सॉल्यूशन नहीं है तो जेन्युइन बोलेंगे कि सर टाइगर ग्रेट मेंटर से एक बार अपन डिस्कस करते हैं इसके ऊपर, तो मैं आपको प्रॉपर एडवाइस करना चाहता हूं। कई बार नेटवर्क टीम की जो कुछ लीडर्स ऐसे होते हैं जो हमारे अपलाइन से कनेक्ट हो जाते हैं कई बार, और अपलाइन से कुछ किसी चीज का समाधान लेने की कोशिश करते हैं, और जब हमको पता चलता है कि इसने मेरे अपलाइन से बात करी, वहां पे हम टीम की क्लास लगा देते हैं। अरे नेटवर्क से आपके अपलाइन से बात करिए, अच्छी बात है ये तो कि आपके अपलाइन ने बिल्कुल उसको सही मार्गदर्शन दिया है, तो वहां पे आप उसको गुमराह ना करें, उसको अपलाइन के बारे में ये नहीं बोले कि भाई तू तो सीधा उन्हीं से बात कर ले फिर जाके, नहीं, ऐसा नहीं करना हमें, क्योंकि सभी अपलाइन को अलग अलग रोल होता है, कोई किसी तरह से काम आता है, कोई किसी तरह से एडवाइस करता है नेटवर्क को, तो हमको टीम को गुमराह नहीं करना। तो साथियों ये पॉइंट अगर हम ध्यान देंगे तो नेटवर्क के अंदर आपका एक विश्वास बनेगा, और विश्वास बनेगा तो बड़ी टीम बनेगी। उसके बाद आता है कि हमारे एथिक्स क्या क्या है। थ्री कार्डर रूल्स को हम फॉलो करें, थ्री कार्डर रूल्स के ऊपर हम विशेषकर ध्यान दें, और थ्री कार्डर रूल्स अगर हम तोड़ेंगे तो इसका मतलब एथिक्स को जब जब सिद्धांत टूटेंगे तो इसका मतलब आपका नेटवर्क धराशायी होगा। उसके बाद आता है आपका सिस्टम की कोई भी एक्टिविटी को कैंसिल ना करें, एक रूल है, एक सिद्धांत है। जब मैं जुड़ा इस बिजनेस में तो वहां पे मैंने कसम खाई थी कि सिस्टम की कोई भी एक्टिविटी मैं मिस नहीं करूंगा। और साथियों कभी भी सिस्टम के हर एक्टिविटी के अंदर स्थिति परिस्थिति कैसी भी बनती है, लेकिन सिस्टम के कोई भी एक्टिविटी को कैंसिल नहीं करें, कैंसिल नहीं करें। मेरी टीम ऐसे ऐसे दमदार लीडर हैं जो सिस्टम की एक्टिविटी को लेकर इतने सीरियस हुए। अभी एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दूं, मेरे टीम के एक वुड बी मरकरी लीडर है मिस्टर श्याम सिंह चौहान। श्याम सिंह चौहान जी के बारे में मैं बताऊं, श्याम सिंह चौहान जी ने कसम खाई थी कि सर शुक्रवार के ट्रेनिंग और संडे का प्लान मैंने सिस्टम को दे दिया, इन दो दिनों को मेरे से कोई जुदा नहीं कर सकता। ये बात श्याम सिंह चौहान ने मिशन लिया, और जब उसका रिश्ता हुआ, शादी की बात आई, तो उसका जो शादी का मुहूर्त निकला वो शुक्रवार को निकला। तो उसने बोला बोला सर शुक्रवार को तो शादी नहीं हो सकती। घर वालों को बोला कि भाई शुक्रवार को तो शादी नहीं होगी, कैंसिल करो इसको, इसको और मुहूर्त निकलवाओ। घर वालों ने बोला कि भाई अभी मुहूर्त ही शुक्रवार का निकला तो क्या करें, शुक्रवार को क्यों नहीं हो सकती शादी। तो श्याम जी ने बोला कि शुक्रवार का दिन मैंने अपने सिस्टम को दिया हुआ है, और जो दिन मैंने अपने सिस्टम को दिया हुआ है वो दिन मैं किसी और को नहीं दे सकता। और फिर उसके बाद मुहूर्त चेंज हुआ और जो शादी शुक्रवार को होनी थी वो शादी मंगलवार को हुई। कमिटमेंट कमिटमेंट होता है, तो कोई भी एक्टिविटी के लिए किसी तरह का बहाना ना दे। तो वहां पे हमने सिस्टम की किसी मीटिंग को कैंसिल नहीं करना। अगला एथिक्स क्या आता है, एट स्टेप को फॉलो करें। जो आपको एनओ ट्रेनिंग के अंदर जो एट स्टेप बताया जाता है, एट स्टेप में ही पूरे बिजनेस का सार छिपा हुआ है। तो एट स्टेप को रेगुलर हम फॉलो करें।
अगला हमारा जो सिद्धांत आता है कि अदर कंपनी का प्लान देखने से बचें। कई लोगों को मैं देखता हूं अलग अलग कंपनियों का प्लान देख रहे होते हैं, उनसे पूछते हैं भाई उस कंपनी का क्यों प्लान देख रहा? बोला सर नॉलेज होनी चाहिए, अपने नेटवर्क की तो नॉलेज है नहीं, अपने चेक कितने बन रहे हैं इसकी नॉलेज नहीं है, लेकिन उसको दूसरे नेटवर्क में क्या क्या चल रहा है, दूसरे जो है कंपनियां क्या क्या कर रही है, उनकी नॉलेज उसको बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आप, मैंने आज तक का पिछले तेरह साल का करियर है, safeshop के अलावा मेरे को पता ही नहीं है कौन सी कंपनी का क्या प्लान है क्या प्लान नहीं है, ना किसी की हिम्मत है दिखाने की और ना मैंने आज तक कभी देखने के लिए प्रयास किया है, क्योंकि आज safeshop में अपने आप को इतना डुबाई है मेरे दोस्त कि दूसरे के बारे में सोचने का वक्त ही ना मिले। ठीक है, बहुत सारे सर्च कर रहे होते हैं, सर्च करना शुरू किया तो समझ जाओ कि आपकी बहुत जल्दी टिकट कटने वाली है। तो अदर कंपनी का प्लान देखने से बचे, ये रूल है, सिद्धांत है। उसके बाद टीम के सामने कभी हल्की बातें ना करें। कई बार ऐसा भी होता है जब आपका काम थोड़ा डाउन चल रहा होता है और नेटवर्क के सामने हम रोना शुरू कर देते हैं। नहीं, बिल्कुल टीम के सामने दमदार बात करें, टीम के सामने कभी भी नेगेटिव बात नहीं करें, टीम के सामने हमेशा आगे बढ़ने की बातें करनी है और एकदम दमदार बातें करनी है, टारगेट जीतने की बात करनी है, सिस्टम की एक्टिविटी के अंदर ज्यादा लोगों को भरने की बात हमेशा नेटवर्क के सामने करनी है। नेटवर्क कई बार आएगा, बोलेगा सर ये देख लो, इस इस बार मेरा थोड़ा कैंसिल रहने दो, तो वहां पे हमको ये नहीं ठीक है टाइगर कोई बात नहीं, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, वहां पे एकदम नेटवर्क को एकदम मोटिवेट कीजिए, वहां पे आप हल्की बात नहीं करना कभी नेटवर्क के सामने, ठीक है, और कभी भी जो है किसी तरह की उल्टी बातें नहीं करना। उसके बाद अपने सिस्टम, कंपनी और अपलाइन के बारे में ना गलत सोचना है, ना गलत बोलना है और ना गलत सुनना है। ये तीन सिद्धांत हमेशा हमको ये फॉलो करने हैं, सिस्टम, अपलाइन और कंपनी। ख्याल में भी आपके दिमाग में गलत विचार आना ही नहीं चाहिए, कभी गलत विचार नहीं आना चाहिए, कभी गलत उनके बारे में बोलना नहीं है। और अगर बहुत सारे ऐसे चापलूस लोग आएंगे जो आपके अपलाइन के बारे में आपको गलत बात बोलेंगे कि सर पता है अपलाइन आपके बारे में क्या बोल रहा था, पता है कि यहाँ तो सिस्टम में ये होता है, ये होता है, उसको बोलो देख टाइगर हमको आगे बढ़ना है और मेरे अपलाइन के बारे में या तो तू चुप हो जा, नहीं मैं मेरे अपलाइन के बारे में गलत नहीं सुन सकता। अपलाइन के बारे में कभी गलत ना सुनना है, ना बोलना है, विचार में भी गलत बात आनी नहीं चाहिए इन तीन चीज के प्रति। ये सिद्धांत है, ये रूल है, ये हमको ध्यान रखना है। फिर आता है तीसरा पॉइंट, एटीट्यूड। एटीट्यूड के अंदर क्या, एटीट्यूड में स्थिति चाहे कैसी भी हो, ऐसा नहीं है कि हर समय पे आपकी स्थिति टॉप रहेगी, कभी आपकी स्थिति डाउन भी जाती है, क्योंकि बिजनेस है, फ्लक्चुएशन आती है बिजनेस में, कभी अच्छा काम चलेगा, कभी डाउन काम चलेगा, लेकिन जब अच्छा काम चल रहा होता है तो सब हम अच्छी अच्छी बातें करते हैं। लेकिन साथियों ये एटीट्यूड क्या बोलता है, एटीट्यूड बोलता है कि आपकी स्थिति परिस्थिति चाहे कुछ भी हो, कैसी भी हो, अच्छी हो चाहे खराब हो, उसके बावजूद भी नेगेटिव बात कभी भी ख्याल में आनी नहीं चाहिए और नेगेटिव बात हमको कभी भी बोलना नहीं है। मैंने देखा जब काम जब डाउन चल रहा होता है ना, लोग नेगेटिव बात सिस्टम में कमियां निकालना शुरू कर देते हैं, अपलाइन में कमियां निकालना शुरू कर देते हैं, अपनी गलती नहीं दिखती लेकिन सिस्टम और अपलाइन के अंदर कमियां निकालना क्वेश्चन मार्क खड़ा कर देते हैं। और मागरू जी NarsiGrewal साहब बोलते हैं कि जब काम नहीं चल रहा होता अपलाइन के खिलाफ पंचायत बैठा देते हैं, सिस्टम के खिलाफ पंचायत बैठा देते हैं। नहीं, कभी भी नेगेटिव बात नहीं करनी।
उसके बाद बात आती है, कोई कुछ भी बोले अपने अपलाइन के प्रति हमेशा पॉजिटिव रहना है। अपलाइन के प्रति कभी भी नेगेटिव बात दिमाग में आनी नहीं चाहिए, ठीक है। और जरूरी नहीं है कि अपलाइन जो है सारे सारे काम जो है वो हमेशा परफेक्ट दुनिया में कोई भी नहीं है। मैं रामायण का एक बहुत ही बढ़िया चैप्टर देख रहा था, तो उसके अंदर जब गुरु वशिष्ठ चारों बच्चों को श्री राम और उनके जो तीनों भाई हैं उनको जब गुरुकुल के लिए जब उनको डाल रहे थे, तो गुरु वशिष्ठ ने गजब की बात बोली। उन्होंने बोला कि आप, मैं आपको शिष्य के रूप में स्वीकार करता हूं और आप मेरे को गुरु के रूप में स्वीकार करें, और एक बात का ध्यान रहे, मेरे अंदर कुछ अवगुण भी होंगे तो आपसे, आपको मैं ये बात जरूर बोलूंगा बच्चों कि आप मेरे जो है अवगुणों को आप बिल्कुल भी आपको ध्यान नहीं देना, अवगुणों को आपको ग्रहण नहीं करना, लेकिन जो मेरे गुण हैं आप उनको ग्रहण करना है आपको। तो हर अपलाइन में ऐसा नहीं है कि साथियों किसी में अवगुण नहीं होते, बहुत सारे अपलाइन में अवगुण भी होते हैं, सब में कुछ ना कुछ थो, थोड़ी मोटी त्रुटि रहती है, लेकिन हमको अच्छी अच्छी चीजें लेनी है, इसमें हमको सारस बनना है। जैसे पानी और दूध को मिक्स कर दिया जाए तो सारस जो होता है, हंस जो होता है, वो दूध दूध को पी लेता है और पानी को छोड़ देता है। तो हमको हंस बनना है। तो सिस्टम को अपलाइन के प्रति ऑलवेज पॉजिटिव, अपनी कंपनी के प्रति ऑलवेज ऑलवेज पॉजिटिव। कईयों को लगता है ना सब दूसरी कंपनी बढ़िया, अरे मेरे प्रभु अपनी मम्मी से बढ़िया कोई दूसरे की पड़ोसी की मम्मी ख्याल नहीं रख सकती अपना। दुनिया में सबसे ज्यादा ख्याल अपनी मम्मी रखती है। तो आज ये कंपनी हमारी माँ की तरह है और हमारी माँ जो है वो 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 ही ख्याल रख सकती है, सबसे ज्यादा प्यार वही कर सकती है। पड़ोसी की माँ प्यार नहीं, कईयों को लगता ना साहब वो ज्यादा प्यार करती है और चले जाते हैं, फिर वहां जाके पता चलता है कि भैया मौसी तो मौसी है। माँ से कभी भी आप, आप ये, आप ये ना, ना करें कि दूसरा जो है वो, वो बढ़िया, वो कंपनी बढ़िया केयर कर लेगी। अरे जो safeshop में कामयाब नहीं हुआ वो दूसरी जगह कैसे कामयाब हो जाएगा, हो ही नहीं सकता कभी भी किसी भी सूरत में। तो कंपनी के प्रति ऑलवेज पॉजिटिव हमको रहना है। उसके बाद आता है सिस्टम के प्रति ऑलवेज पॉजिटिव रहना है, हमको हमेशा सिस्टम की चीजों को फॉलो करना है और टीम के प्रति पॉजिटिव रहना। कई बार नेटवर्क गलतियां करता है, हमेशा करता रहेगा, तो उनको हमेशा लव देम एनीवे, कितनी भी बड़ी गलती करके आ जाए तो ऐसा नहीं बोला साला हराम खो रही हो तो इसको छोड़ो, इसको साइड में कर देते, नहीं, हो सकता है उसके अंदर बहुत बड़ा पोटेंशियल छिपा है, लेकिन कुछ गलतियां करता है वो, तो उन गलतियों पे धीरे धीरे करके सुधार कर लेगा। तो टीम के प्रति हमको कभी भी नेगेटिव होना नहीं है। किसी ने गलती कर दी, हम उसके ऊपर सीधा कट मार देते हैं, उसको सीधा हम क्रॉस मार देते हैं, क्रॉस मारते रहेंगे, कितनों को क्रॉस मारेंगे, पता चला लास्ट में हम अकेले खड़े हैं। तो नेटवर्क के प्रति ऑलवेज पॉजिटिव और उसको विश्वास दिलाए, कोई बात नहीं टाइगर, जो हो गया हो गया, आगे ध्यान रखना, लेकिन अभी मिलकर बड़ा काम करना है। कईयों को तो मैं देखता हूं नेटवर्क छोटी सी गलती कर दे, भाई साहब उसकी जो क्लास लगाते हैं वो सामने वाला एक बात सोच लेता है कि साहब आज तो मैं आपके सामने आ गया, बस आज के बाद हमारी थारी राम राम यहां तक थी, आज के बाद मैं आपके साथ आऊँगा नहीं, ये काम मैं करूँगा नहीं, और वहाँ से नेगेटिव होके चले जाते हैं। तो <coughs> वहाँ पे हमको ध्यान रखना है नेटवर्क के, के प्रति ऑलवेज पॉजिटिव। फिर बात आती है एम, एम मतलब मोटिवेशन। हम उत्साहित रहें, किसी भी सूरत में हम उत्साहित रहें। उत्साहित मतलब जब रिजल्ट कम आते हैं उस समय पे सबसे ज्यादा जोश में रहना है। जब चेक बन रहे होते हैं तो कोई भी जोश में रह लेगा, लेकिन सबसे ज्यादा जोश में कब रहे? जब आपका काम नहीं चल रहा होता है, जब आपके परिणाम नहीं आ रहे होते हैं मेहनत करने के बावजूद, उस समय पे सबसे ज्यादा जोश में रहते हैं। मोटिवेशन का मतलब क्या है? कुछ लोगों को लगता है जोर जोर से चिल्लाना मोटिवेशन है। नहीं, हमारे ग्रेट मेंटर मागुरु श्री देवेंद्र शर्मा साहब बोलते हैं कि जोर जोर से चिल्लाना मोटिवेशन नहीं है। फिर मोटिवेशन क्या है? मोटिवेशन ये है कि जब आपका काम नहीं चल रहा होता, क्या उस समय पे आप अंदर से जोश में है या नहीं है, वो है ओरिजिनल मोटिवेशन। तो हमको हमेशा जोश में रहना है। जब रिजल्ट अप डाउन होते रहेंगे, जहाँ पे आप खड़े हैं, रिजल्ट तो आज नहीं तो कल आने हैं, रिजल्ट तो पक्का आके रहेंगे। फील्ड के जब चैलेंज आएँगे तो उस टाइम पे हताश और निराश नहीं होना। फील्ड के चैलेंज आना पार्ट ऑफ प्रोसेस है, पार्ट ऑफ प्रोसेस है, क्योंकि बोला जाता है कि जब तक सोना तपेगा नहीं तब तक वो कुंदन कैसे बनेगा। तो उसी तरह से जब हम फील्ड के जब चैलेंज आते हैं ना, तो उस समय पे मैं देखता हूं बहुत सारे लोग टूट के बिखर जाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग उन चैलेंज को फेस करके निखर भी जाते हैं। तो आप निखरने का निर्णय, निर्णय लीजिए, वहाँ पे बिखरने का निर्णय नहीं ले। छोटे जो घर की तरफ से चैलेंज आ जाएगा, फील्ड की तरफ से चैलेंज आ जाएगा, तरह तरह की बात आपको बोलना शुरू कर देंगे, safeshop का कोई फेलियर आ जाएगा मार्केट में, वो आपके एंटीना को हिला जाएगा। तो वहाँ पे हमको हताश नहीं होना, निराश नहीं होना। वहाँ पे अपने अपलाइन के पास जाइए और दोबारा से एकदम बूस्टअप के साथ और आगे काम को बढ़ाना है हम लोगों को। उसके बाद आता है टीम लीडर्स आकर समस्या बताएँगे, साहब ये दिक्कत है, ये दिक्कत है, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। और उस समय पे कोइंसिडेंटली ऐसा होता है कि उस समय पे आपका भी काम नहीं चल रहा था, तो वहाँ पे टीम को मोटिवेट करना होता है। वहाँ पे खुद का रोना रोना शुरू नहीं कर देना कि बोला तुम्हारे सामने समस्या, मेरे भी सामने समस्या, चलो तुम भी छोड़ दो मैं भी छोड़ देता हूं। वो बेचारे उम्मीद लेके आए थे कि हम अपलाइन के पास जा रहे हैं, अपलाइन हमको रास्ता दिखाएगा, और वो हल्का सा कोई पिंचर था उनके, और वो पिंचर को लगाने के बजाय हमने उनकी पूरी ट्यूब ही फाड़ डाली। नहीं, ऐसा नहीं करना, हमको ऑलवेज उनको जो है मोटिवेट करना है, चाहे आपके स्थिति कैसी भी बन रही हो। मैं बोलता हूं चाहे फटी हालत हो, उसके बावजूद उनको बोलना टाइगर मैं आपके साथ खड़ा हूं, टेंशन नहीं लेना। अरे इतना सा अपलाइन के बोलने से नेटवर्क मोटिवेट हो जाता है। तो वहाँ पे आप उनको जोश दीजिए, उनको मोटिवेशन दीजिए, उनको बोलिए टाइगर ये तो कोई बात नहीं, ये तो चीजें चलती रहती हैं। क्योंकि मुझे बताओ कि रात नहीं और दिन ही दिन होता रहेगा तो आदमी वैसे मर जाएगा। तो इसका मतलब दिन भी जरूरी है तो रात भी जरूरी है। उसी तरह से रेड लाइट भी जरूरी है तो साथ में ग्रीन लाइट भी जरूरी है, क्योंकि रेड लाइट के ऊपर केवल ही ग्रीन ही ग्रीन हो जाए तो फिर एक्सीडेंट होना शुरू हो जाते हैं। तो इसका मतलब हर तरह से आपके लाइफ में चैलेंज आ रहे हैं तो आप टेंशन ना लो, मैं आपके साथ खड़ा हूं। अरे अपने गुरुजी आपके साथ हैं, अपने साथ है, अपना सिस्टम अपने साथ है। देखो गुरुजी के साथ दिक्कत आई, लेकिन गुरुजी ने जो है सिस्टम को फॉलो किया और आज गुरुजी देखो जो है क्राउन लेवल पे बैठे हैं, crown ambassador, universal crown ambassador level पे बैठे हैं। टेंशन नहीं लेना, अपने साथ दिक्कत आ रही है, टाइगर मैं तेरे साथ खड़ा हूं और यूसीए तक हमको जाना है। मोटिवेट कीजिए, वहां से एनर्जी दीजिए नेटवर्क को, उनको जो है डिमोटिवेट नहीं करना होता कभी भी। उसके बाद आता है अपलाइन, जब कोई काम करे, काम की जिम्मेदारी दे, देता है ना, तो उसको खुश होकर जोश के साथ उत्साहित होकर लीजिए, उस काम को बोझ नहीं मानना होता। अपलाइन नहीं, मेरे को मेरा अपलाइन जब भी काम देता है मैं बड़ा एक्साइटेड हो जाता हूं और मेरे को यह लगता है कि चलो अपलाइन जो है गुरुजी मेरे को इस लायक समझते हैं कि मैं इस काम को कर सकता हूं, मैं बड़े जोश में आकर उस काम की जिम्मेदारी लेता हूं। लेकिन मैं देखता हूं बहुत सारे लोगों का अपलाइन जब कोई बात बोलता है ना तो बोलता है सर देख लो मेरा तो थोड़ा सा टाइम का ऐसा ही रहता है और जो है और कोई कर ले तो आप उनसे करवा लीजिए, इस इस तरह की बातें करते हैं। तो हमको जो है नए अपलाइन की जो है जिम्मेदारियों को बोझ नहीं मानना साथियों, उनको हमको खुश होकर उन जिम्मेदारियों को लेना होता है। क्योंकि बोला जाता है कि जली हुई मोमबत्ती बुझी हुई मोमबत्तियों को जला सकती है, क्योंकि जो मोमबत्ती खुद बुझी हुई है वो कैसे जला देगी बुझी हुई मोमबत्तियों को, कभी नहीं जला सकती। तो हमको हमेशा जोश में रहना है, क्योंकि जोशीला जो लीडर होता है ना, मोटिवेटेड जो लीडर होता है वो ही नेटवर्क को मोटिवेट कर सकता है। जो खुद डिमोटिवेट है वो नेटवर्क को कैसे मोटिवेट कर सकता, कर ही नहीं सकता है। तो हमको ऑलवेज जो है वो जो है मोटिवेट रहना है साथियों। उसके बाद आगे चलते हैं, और जब लोग ज्वाइन ना करें तो हमको परेशान नहीं होना है। जब लोग ज्वाइनिंग नहीं करते तो हम बड़े परेशान हो जाते हैं, अरे साहब लोग ज्वाइनिंग नहीं कर रहे, पता नहीं। जैसे पांच लोगों ने मना किया है, हम बोल रहे हैं भाई इधर चलो, और लोग दूसरी डायरेक्शन में जाते हैं। हम लोगों को वेन्यू में लेके आते हैं, लोग जुड़ते नहीं है, तो वहां पे परेशान नहीं होना। एस डब्ल्यू फाइव रूल हमेशा फॉलो करना, some will come some will not come, कुछ आएंगे कुछ नहीं आएंगे, नियम है, है? और सौ वोट तो क्या हुआ, समवन इज वेटिंग, कुछ इंतजार कर रहे हैं, सो स्टार्ट वर्क, स्टार्ट जो है काम कीजिए, क्योंकि दो चार लोगों के मना करने से आपका काम रुकने वाला नहीं है। देखो ये बात लिखी हुई है, एक घोड़ी नहीं मिलेगी तो क्या तारा सिंह बारात लेकर नहीं जाएगा? बिल्कुल लेके जाएगा, चाहे ट्रैक्टर के बोनट पे बैठ के जाना पड़े, लेकिन एक घोड़ी के नाम मिलने से तारा सिंह की बारात रुकने वाली नहीं है, वो बारात बिल्कुल जाएगी। तो उसी तरह से बोला जाता है, कुछ लोगों के ज्वाइनिंग नहीं होने से क्या आप डायमंड नहीं बनेंगे? अरे आप सौ परसेंट डायमंड बनेंगे। कुछ लोगों के मना करने से आपका काम नहीं रुक सकता। मना करने से हमको, मेरे को तो बड़ा जबरदस्त मोटिवेशन आता था। लोग बोलते थे कि आप डायमंड नहीं बन सकते, तो उस टाइम पे मेरे को तो ये लगता था कि कैसी बात कर रहा है यार, अभी तक तो बनता है कि नहीं बनता, कोई बात नहीं, लेकिन अब तो मैं बन के दिखाऊं। वहां से जोश लेता था मैं, वहां से जो गुस्सा भी आता जब लोग नहीं जुड़ते, लेकिन उस गुस्से को ना पॉजिटिव गुस्सा लेना है, नेगेटिव गुस्सा नहीं लेना। पॉजिटिव गुस्सा मतलब क्या अभी तक तो होता कि नहीं होता, लेकिन अब तो मैं करके दिखाऊंगा ना। तो ऐसा करके हमको मोटिवेट होके और नेटवर्क में हमको आगे बढ़ना है। तो लोग आपके, आप चलिए सर, आप चले तो हिंदुस्तान चले, आप चलने का निर्णय लीजिए।
आने वाले समय में लाखों लोग आपके साथ पीछे चलेंगे, लेकिन हम सबसे पहले खुद तो चलने का निर्णय लें। हमको लगता नहीं वो चलेंगे तो मैं चलूँगा, है? हम ट्रेन का डब्बा बन के रहते हैं, हमको ट्रेन का डब्बा नहीं बनना, ट्रेन का इंजन बनना है। इंजन चलेगा तो डब्बे पीछे पीछे खिंच के आएँगे। तो हम जब इंजन बनेंगे, जब आप लीडर बनते हैं और जब आप चलने का डिसीजन लेते हैं, तो उसके बाद फिर लाखों की टीम आपके सामने चलने का डिसीजन साथियों ले लेती है। उसके बाद आता है बड़ी टीम बनाने का फॉर्मूला। उसके लिए आप, मैं मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों को ये रिकमेंड करूँगा, पावर वर्कशॉप चलाइए, develop maximum numbers of core leaders. Core leaders जो हमको मैक्सिमम नंबर्स डेवलप करना है। अब ये कोर लीडर बनाए कैसे, इसके लिए पावर वर्कशॉप चलेंगे। ऑफलाइन चलाइए, ऑनलाइन चलाइए। ऑनलाइन के ऊपर आजकल जूम हमारे लिए वरदान है। जूम के ऊपर या तो सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग या लेट नाइट के अंदर आप अपने पांच पांच दस दस पंद्रह पंद्रह लोगों को आप लेके बैठिए जूम के ऊपर, उनको बेसिक चीजें सिखाइए। अब एक क्वेश्चन ये आता है कि पावर वर्कशॉप किस लेवल का लीडर चला सकता है? पावर वर्कशॉप के लिए कोई लेवल नहीं होता। आप किसी भी लेवल पे बैठे, ब्रॉन्ज लेवल पे आप हैं, जो चीज आपने सीखी है अपने चार लोगों को बैठा के सिखाइए। आप सिल्वर लेवल पे हैं, जो चीज आपने सीखी है वो अपनी टीम को सिखाइए। अब ये सिखाना क्या क्या होता है इस पावर वर्कशॉप के माध्यम से, क्योंकि जो लीडर सिखा सकता है नेटवर्क को, तो इसका मतलब वो ज्यादा कोर लीडर्स को अपने टीम में बना सकता है। अब ये पावर वर्कशॉप में सिखाना क्या है, सिखाना है लर्न और टीच। सबसे पहले खुद सीखना है अपलाइन से और उसके बाद हमको सिखाना है। कुछ स्किल्स हैं जो हमारी टीम के अंदर होना जरूरी है, जो हमको वर्कशॉप के माध्यम से सिखानी है। क्या क्या स्किल्स है? सबसे पहले स्किल्स है प्रेजेंटेशन स्किल्स, मतलब प्लान दिखाना सिखाइए कि प्लान कैसे दिया जाता है, शुरुआत कैसे करें, जब सामने के सामने वाले के साथ बैठते हैं उस समय पे आपका बॉडी लैंग्वेज क्या होना चाहिए, हमारा ड्रेस कोड क्या होना चाहिए, ठीक है, कहां से हम शुरुआत करें, उसकी तारीफ से शुरू करना चाहिए। बेसिक जो चीजें जो आप लोगों ने सीख रखी है प्लान के दौरान, उन चीजों को नेटवर्क को सिखाइए। जब एक नया आदमी आता है वो एक ब्लैंक पेपर की तरह होता है, बिल्कुल कोरे कागज की तरह होता है। अब उसके ऊपर हम प्रिंट क्या करते हैं ये तय होगा कि आने वाले समय के अंदर वो हमारा दमदार लीडर किस डायरेक्शन में जाएगा। अगर उसके ऊपर आपने प्रिंट ये कर दिया कि नहीं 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 प्लान सीखने की जरूरत नहीं, मेरे से ही करवाओ, तो इसका मतलब एक प्रॉपर डुप्लीकेशन नहीं होगा। और आप जब नेटवर्क बड़ा होता है तो सबके साथ आपका भी जाना पॉसिबल नहीं होता। तो उसके लिए आप वर्कशॉप के माध्यम से प्लान दिखाना सिखाइए, प्रेजेंटेशन स्किल्स उसको सिखाइए। उसके बाद आता है आप उनको फॉलोअप स्किल्स सिखाइए कि फॉलोअप के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आएँगे। इस स्पेशल एक दिन का सेशन रखिए फॉलोअप का, स्पेशल एक दिन का सेशन रखिए प्लान कैसे दिया जाए, स्पेशल एक दिन का सेशन रखिए फॉलोअप कैसे किया जाए, और जो भी हमारे डायरेक्ट सेलिंग के जितने जो क्वेश्चन बने हैं आप उनका जवाब दीजिए, उसको तरीका बताइए, उसको जो है एफ थ्री रूल जो है उसको समझाइए, फील फेल्ट फाउंड वो चीज समझाइए उसको। तो फॉलोअप की स्किल्स हम वर्कशॉप के माध्यम से सिखाएँगे तो लोगों का कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। उसके बाद आता है कि कम्युनिकेशन स्किल्स उनको सिखाइए। कम्युनिकेशन स्किल्स मतलब बातचीत कैसे करना है, टीम का कॉल आ रहा है तो वहाँ पे बातचीत कैसे करना है, अपलाइन का कॉल आ रहा है तो अपलाइन से बातचीत कैसे करना है। ये स्किल्स हैं जो हमको नेटवर्क में बहुत ज़रूरी है इन चीज़ों का आना और आप, आपको खुद को और अपने टीम को आना ज़रूरी है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स उनको सिखाइए, किस तरह से बातचीत करें, इनविटेशन के समय पे बातचीत कैसे करें, एक नए आदमी को कॉल के ऊपर अगर हमको अपॉइंटमेंट लेना है तो अपॉइंटमेंट कैसे ले, तो ये सारी कम्युनिकेशन स्किल्स है जो हमको सिखानी है वर्कशॉप के माध्यम से। उसके बाद ऑब्जेक्शन हैंडलिंग स्किल सिखाइए। ऑब्जेक्शन हैंडलिंग मतलब जब ऑब्जेक्शन आता है तो उसको हैंडल कैसे करना है, ऑब्जेक्शन आता है तो उनको सिखाइए कि जो है आपको परेशान नहीं होना, आपको बिल्कुल चेहरे के ऊपर स्माइल रखना है, क्योंकि स्माइल से सामने वाले का सारे क्वेश्चन वैसे खत्म हो जाते हैं। तो ऑब्जेक्शन जब आता तो उसको हैंडल कैसे करें, ये वर्कशॉप में पूरा एक दिन का सेशन लगेगा, इसमें पूरा एक दिन का आप सेशन लीजिए, उसमें केवल यही चीजें सिखाइए। जब ऑब्जेक्शन आते हैं तो उनको हैंडल कैसे करें, फैमिली की तरफ से ऑब्जेक्शन आएँगे तो हैंडल कैसे करें, टीम की तरफ से ऑब्जेक्शन आएँगे हैंडल कैसे करें, फॉलोअप के समय पर ऑब्जेक्शन आएँगे हैंडल कैसे करें, प्लान के समय के ऊपर बहुत लोग ऐसे होंगे जो आपका प्लान देखेंगे ही नहीं तो उस समय पर उनको हैंडल कैसे करें। तो ये ऑब्जेक्शन हैंडलिंग स्किल्स हमको उनको सिखाना है। रिलेशनशिप स्किल्स हमको सिखाना है, टीम के साथ हमको कैसे रिलेशन बना के रखने, अपलाइन के साथ रिलेशन कैसे बना के रखने, कहाँ का रिलेशन टूटने के चांस बनेंगे, तो वो रिलेशनशिप स्किल समझाइए। क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग में बोलता हूँ टोटल रिलेशनशिप के ऊपर जो है टिका हुआ बिजनेस है, तो ये चीज सिखाएँ। उसके बाद जो है चैलेंज, चैलेंज फेसिंग, जब चैलेंज आता है तो उनको हम फेस कैसे करें, जब लोग आपके साथ नहीं जुड़ते तो वहाँ पे जब आपका मोरल जब गिरता है, जब आपका कॉन्फिडेंस जब आपका डाउन जाता है, वो जो चैलेंज आता है उसको फेस हमको कैसे करना है, तो ये चीजें सिखाइए। फील्ड के जो चैलेंज आते हैं उनको कैसे फेस करना है, ये चीज हमको उनको सिखाना है वर्कशॉप के माध्यम से। और क्या सिखाएँ, प्रोडक्ट्स की नॉलेज के लिए हर शुक्रवार को हमारी कंपनी जो है प्रोडक्ट की ट्रेनिंग देती है, आप उन ट्रेनिंगों को नेटवर्क में ज्यादा से ज्यादा रिकमेंड कीजिए, ठीक है। और वहाँ पे प्रोडक्ट की नॉलेज जो है वो प्रोडक्ट की नॉलेज होना बहुत जरूरी है, तो प्रोडक्ट की नॉलेज सिखाइए हमारे जो है कंपनी के। अब जो ये सूट है, ये मैंने कंपनी का सूट पहना हुआ है, तो प्रोडक्ट आप खुद यूज कीजिए और प्रोडक्ट की नॉलेज लेकर नेटवर्क में उन चीजों को उसकी नॉलेज आप ज्यादा से ज्यादा वर्कशॉप के माध्यम से दीजिए। उसके बाद अपनी कंपनी के बारे में, हमारी कंपनी का हेड ऑफिस कहाँ है, हमारी कंपनी किस किस लेवल पे काम करती है, हमारी कंपनी के प्रोफाइल क्या है, ये सारी चीजें जो है अपनी कंपनी के बारे में उनको सिखाइए, समझाइए। क्योंकि एक नया आदमी जब प्लान देने के लिए फील्ड में निकलता है और कोई सामने वाला आदमी कंपनी के बारे में पूछ लेता है और उसको बेचारा जब जवाब नहीं मिलता ना, तो वहाँ से वो टूट जाता है। तो इस चीज की तैयारी करवाइए उन लोगों को वर्कशॉप के माध्यम से। और उसके बाद उनको रजिस्ट्रेशन करना सिखाइए, रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। कई लोगों को डर रहता है, नहीं रजिस्ट्रेशन नहीं सिखाऊँगा, रजिस्ट्रेशन सिखा दिया तो ये पता नहीं क्या क्या रजिस्ट्रेशन कर देगा। अरे रजिस्ट्रेशन करना सिखाइए मेरे भाई। मैंने बहुत सारे लीडर्स को देखा है, रेड क्लब लीडर्स को, एक दिन तो पूरा उनका रजिस्ट्रेशन करने में निकल जाता है। क्यों? क्योंकि वो प्रॉपर सिखाते नहीं है और वो डुप्लीकेट नहीं करवा पाते। आप डुप्लीकेट करवाइए, एक आदमी जो ब्रॉन्ज बन गया उसको रजिस्ट्रेशन आना चाहिए, एक आदमी जिसकी तीन की भी टीम, उसको रजिस्ट्रेशन आना चाहिए। तो ये चीजें आप वर्कशॉप के माध्यम से सिखाइए और उसके बाद उनको एफआईएम करना सिखाइए कि एफआईएम कैसे की जाती है। एफआईएम करना सिखाइए कि हर आदमी सेल्फ डिपेंड होके काम करे। इसके ऊपर हम इसको ऐसे समझें कि दो रास्ते आते हैं। एक रास्ता ये है कि किसी को भूख लगी है तो उसको खाना बना के दे दो, और किसी को भूख लगी है तो दूसरा रास्ता ये उसको खाना बनाना सिखा दो। अगर आपने खाना बनाना सिखा दिया तो फिर वो लाइफ में कभी भूखा नहीं मरेगा। तो हमको खाना बनाना सिखाना है। तो इस बिजनेस का खाना बनाना मतलब क्या है? इस बिजनेस के स्किल्स हैं, इन स्किल्स को हमको उनको सिखाना होता है। और ये वर्कशॉप के माध्यम से चलेगा। और वर्कशॉप में आप लेट ना करें, इंतजार ना करें, अपलाइन आएगा वो वर्कशॉप चलाएगा, ना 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 ना, आप जिस लेवल पे बैठे हैं और आपके सामने।